राजस्थान की वन संपदा और वनस्पति से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न, इसके सीधे अपने उत्तर करेंगे। हाँ, प्रश्न, राजस्थान सरकार द्वारा पहली वन नीति का अनुमोदन कब किया गया? तो ये किया गया था भाई फरवरी 2010 में। अगला प्रश्न, राजस्थान के कौन से वर्ष में राजस्थान जैविक विविधता नियमों को बनाया गया तथा बोर्ड तथा राज्य राजस्थान राज्य जैव विविधता बोर्ड की स्थापना की गई? तो ये की गई 14 सितंबर 2010। अब अगला प्रश्न, राजस्थान का लगभग कितने प्रतिशत भौगोलिक भाग वन आच्छादित है? तो इसका उत्तर देख लेते हैं, सात से नौ प्रतिशत। अगला प्रश्न, वन रिपोर्ट 2001 के अनुसार राजस्थान का सर्वाधिक वन आच्छादित जिला कौन सा है? तो इसका उत्तर हो जाएगा उदयपुर। अगला प्रश्न, राजस्थान के कौन से जिले में खस घास उत्पादित होती है? पश्चिम राजस्थान में होती है, सॉरी खस घास है जो पूर्वी राजस्थान के अंदर होती है, सवाई माधोपुर, भरतपुर और टोंक में। अगला प्रश्न, किस पेड़ के पत्तों से भिंडी बनाई जाती है? तो ये तेंदू पत्ता, भिंडी नहीं है ये बीड़ी है, बीड़ी बनाई जाती है तेंदू पत्ता। ये पीटीआई भर्ती 2011 के एग्जाम के अंदर आया हुआ प्रश्न है। राजस्थान का कौन सा पेड़ जंगल की ज्वाला के नाम से जाना जाता है? तो जंगल की ज्वाला के नाम से जाना जाता है पलाश। अगला प्रश्न, किस जिलों के समूह में अधिकतम वन पाया वन क्षेत्र पाया जाता है? तो ये बारह उदयपुर, चित्तौड़गढ़। सेवन घास किस जिले में विस्तृत रूप से होती है? सेवन घास होती है जैसलमेर, सेवन घास होती है भाई इसमें पश्चिम राजस्थान के अंदर। तो ये जो खस उत्पादन है जो वो इसके अंदर पूर्वी राजस्थान में होता है। एक बार दोबारा उसको देख लेते हैं अपने। खस घास पूर्वी राजस्थान सवाई माधोपुर, भरतपुर, टोंक में, और जो सेवन घास है वो जैसलमेर में। सेवर क्या है? कम वर्षा में उगने वाली घास, सेवन। अगला प्रश्न, हरित राजस्थान कार्यक्रम का संबंध किससे है? हरित राजस्थान का वृक्षारोपण से। अगला प्रश्न, 1730 में राजस्थान के जोधपुर जिले में खेजड़ली जिले में खेजड़ी के लिए आंदोलन किसके लिए हुआ था? तो खेजड़ी वन संरक्षण के लिए, खेजड़ी बचाने के लिए। अरावली वन रोपण पर योजना कब आरंभ की गई? अरावली वन रोपण योजना उन्नीस सौ बानवे तिरानवे में। राजस्थान में शुष्क सागवान वन कहाँ पाए जाते हैं? तो ये पाए जाते हैं डूंगरपुर बांसवाड़ा में। इमारती लकड़ी के लिए प्रसिद्ध सागवान के वन किस जिले में पाए जाते हैं? तो ये पाए जाते हैं बांसवाड़ा में। अगला प्रश्न, राजस्थान के किस क्षेत्र में साबुन सांगवान के वन पाए जाते हैं? ये दक्षिणी राजस्थान। राजस्थान के सांगवान के वन अधिक उपयुक्त जिले हैं वन के लिए, तो ये हैं बांसवाड़ा, डूंगरपुर और उदयपुर। अगला प्रश्न, राजस्थान के दक्षिणी भाग में 250 से साढ़े चार सौ मीटर की ऊंचाई पर सर्वाधिक संख्या में पाए जाने वाले पेड़ हैं, तो ये सांगवान ही होते हैं। अगला प्रश्न, राजस्थान में वनों की कमी का मुख्य कारण क्या है? तो ये जलवायु परिवर्तन है। अगला प्रश्न, कौन सी वनस्पति राजस्थान में प्राप्त नहीं होती है? तो ये उष्णकटिबंधीय तार पतझड़। अगला प्रश्न, धोकड़ा क्या है? ये भी एक पेड़ ही है। अगला प्रश्न, अमृता देवी वन स्थित है, ये खेजड़ली में। अमृता देवी पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो ये वन्य जीव और पर्यावरण संरक्षण में, वन्य जीव संरक्षण और वन संरक्षण। अगला प्रश्न, शुष्क वन संस्थान आफरी कहाँ स्थित है? ये जोधपुर में। राजस्थान के कौन से जिलों में कत्था का मुख्य रूप से उत्पादन होता है? उदयपुर और चित्तौड़गढ़। अगला प्रश्न, राजस्थान का न्यूनतम वन क्षेत्र वाला जिला कौन सा है? तो ये चूरू। राजस्थान में घास के मैदानों या चारागाहों को कहा जाता है, तो ये कहा जाता है बीड़। बबुल के पेड़ किस प्रकार के वन में मिलते हैं? मरुस्थलीय वन। राजस्थान में वन मंडलों की संख्या कितनी है? तो ये बारह है। अगला प्रश्न, राजस्थान वानिकी एवं जैव विविधता परियोजना में कौन सा देश सहायता दे रहा है? तो ये दे रहा है जापान। राजस्थान वानिकी एवं जैव विविधता परियोजना का उद्देश्य नहीं है, तो ये बाढ़ नियंत्रण। अगला प्रश्न प्रश्न रखत, कागड़, डांग और रूट यह सभी किससे संबंधित हैं? तो ये संबंधित हैं भाई वनों के संरक्षण से। अगला प्रश्न अपना देख लेते हैं, राजस्थान का वह जिला कौन सा है जहाँ उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन पाए जाते हैं? तो ये सिरोही। राजस्थान में वनों को सुरक्षित रखने की योजना सर्वप्रथम जोधपुर नरेश ने किस वर्ष शुरू की गई थी? की थी ये तो 1910 में। देहरादून स्थित फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया द्वारा प्रकाशित रिपोर्ट के अनुसार वर्तमान में राजस्थान में सर्वाधिक वनाच्छादित जिला कौन सा है? तो ये है उदयपुर। राजस्थान में सबसे कम क्षेत्र में वन कौन से हैं? तो ये हैं अवर्गीकृत वन। तो अगला प्रश्न अपने देख लेते हैं, राजस्थान में सघन वनों का मुख्य विस्तार कहाँ है? तो ये दक्षिणी पूर्वी क्षेत्र में। अगला प्रश्न, राजस्थान में किन जिलों में न्यूनतम वन आच्छादित क्षेत्र है? चूरू व नागौर में। अगला प्रश्न अपने देख लेते हैं, देश में सर्वाधिक वन मध्य प्रदेश में पाए जाते हैं, जबकि इस दृष्टि से राजस्थान का कौन सा स्थान है? तो राजस्थान का नवा स्थान है।
राजस्थान के पश्चिमी मरुस्थलीय भाग में वन किस रूप में पाए जाते हैं? तो ये कांटेदार पेड़ व झाड़ियों के रूप में पाए जाते हैं। अगला प्रश्न, रुख बायला का आशय क्या है? वृक्ष मित्र, ठीक है, यानी कि पेड़ हमारे मित्र हैं, बायले हैं। राजस्थान में किस जाति के लोगों ने वनों और वन्य जीवों को बचाने के लिए अपने अविस्मरणीय योगदान दिया, अपना अविस्मरणीय योगदान दिया? तो जोधपुर के लोगों ने दिया था भाई, खेजड़ली बिश्नोई जाति के लोगों ने जोधपुर में। विश्व का एकमात्र वृक्ष मेला कहाँ लगता है? तो ये खेजड़ली में। राजस्थान के आदिवासी जिलों में किस वृक्ष का उपयोग शराब बनाने के लिए किया जाता है? तो ये महुआ। राजस्थान में चंदन वन के नाम से विख्यात वन क्षेत्र कहाँ है? तो ये है दिलवाड़ा और खमनेर में। अगला प्रश्न, चमड़ा साफ करने के लिए प्रयुक्त शाल किस वृक्ष की होती है? तो ये आंवल की। अगला प्रश्न, रेगिस्तान के सागवान के नाम से जो वृक्ष जाना जाता है वह कौन सा है? तो वो है रोहिड़ा। शमी वृक्ष अर्थ अर्थात खेजड़ी की पूजा किस पर्व पर की जाती है? तो ये दशहरा पर की जाती है। राजस्थान का ऐसा कौन सा वृक्ष है जिसे भारतीय धर्म ग्रंथों में भी इस समय तथा स्थानीय भाषा में जाति कहा, जांटी कहा जाता है? तो यह खेजड़ी। प्रश्न, कैक्टस गार्डन राजस्थान के किस स्थान पर विकसित किया गया है? तो ये कुलधारा जैसलमेर में। अगला प्रश्न, राजस्थान राज्य कैंपर कोर्स प्राधिकरण का संबंध किससे है? तो ये है वन एवं पर्यावरण मंत्रालय। अगला प्रश्न, स्मृति वन कहाँ विकसित किया गया है? तो ये जलाना जयपुर में विकसित किया गया है। तो अगला प्रश्न अपने देख लेते हैं, औषधीय पौधा गूगल की खेती हेतु प्रस्तावित क्षेत्र कौन सा है? तो ये है चंबल का बीहड़ क्षेत्र, जैसलमेर क्षेत्र, बाड़मेर क्षेत्र। अगला प्रश्न अपने देख लेते हैं, देश में प्रथम खजूर पौधा प्रयोगशाला का निर्माण कहाँ किया गया है? तो ये किया गया है चौपेसन जोधपुर में। अगला प्रश्न, राजस्थान में सर्वाधिक क्षेत्र पर पाए जाने वाले वन हैं? तो ये धोकड़ा के वन हैं। अगला प्रश्न, सेवन घास का सर्वाधिक उपयोग करने वाला पशु है? तो यह है भेड़। दुधारू पशुओं के लिए पौष्टिक घास कौन सी है? यह है धामन घास। तेंदू पत्ते का राष्ट्रीयकरण किस वर्ष किया गया? उन्नीस सौ चौहत्तर में। राजस्थान में अर्जुन वृक्ष लगाने का उद्देश्य है तसर रेशम तैयार करना। जिस वन का राजस्थान में पूर्णतः अभाव है वह कौन सा है? तो वह है शंकुधारी वन। अगला प्रश्न, राजस्थान में न्यूनतम प्रतिशत वन क्षेत्र वाला जिला कौन सा है? तो ये है जोधपुर। अगला प्रश्न, वन रिपोर्ट 2017 के अनुसार राजस्थान का वन क्षेत्र कितना बड़ा है? तो ये है चार सौ छियासठ किलोमीटर।
अगला प्रश्न अपने देख लेते हैं, राजस्थान का गौरव नाम से जाना जाने वाला वृक्ष कौन सा है? तो ये है खेजड़ी। अगला प्रश्न अपने देख लेते हैं, खेजड़ी की पत्तियों के चारे को स्थानीय भाषा में क्या कहा जाता है? तो इसको कहा जाता है भाई लूम। बाड़मेर जिले में चौहटन क्षेत्र किसके किसके लिए प्रसिद्ध है? तो ये चौहटन क्षेत्र है जो गोंद के लिए प्रसिद्ध है। राजस्थान में वन अधिनियम किस वर्ष पारित हुआ? तो ये उन्नीस सौ तिरपन में। धार्मिक स्थलों से संलग्न पारंपरिक आखेट व कटाई निषेध क्षेत्र कहलाता है तो ये ओरन। जेट्रोफा विकास किस पौधे का विज्ञान करकास किस पौधे का वैज्ञानिक नाम है? तो ये रतनजोत का। देश में कुल क्षेत्रफल, देश के कुल क्षेत्रफल का राजस्थान में कितने प्रतिशत वन है? तो ये तीन पॉइंट एक एक जीरो प्रतिशत। अगला प्रश्न, राज्य सरकार द्वारा जारी सूचना 2017 के अनुसार राजस्थान में प्रति व्यक्ति वन क्षेत्र कितना है? तो ये जीरो पॉइंट जीरो चार हेक्टेयर। अगला प्रश्न, वर्तमान में वन संविधान की कौन सी सूची का विषय है? तो ये समवर्ती सूची का, यानी कि केंद्र और राज्य दोनों इसके अंदर कानून है जो बना सकते हैं। अगला प्रश्न, लुप्त हो रही औषधीय प्रजातियों के संरक्षण हेतु राज्य के कितने औषधीय पौधे संरक्षित क्षेत्रों की स्थापना की गई है? तो नौ। अगला प्रश्न, जोधपुर में मरुस्थल वृक्षारोपण तथा अनुसंधान केंद्र की स्थापना कब की गई थी? तो उत्तर है उन्नीस सौ बावन में। तो ये थे इम्पोर्टेंट प्रश्न वन संपदा से संबंधित। एक ऐसे ही वन लाइनर जो क्वेश्चन है आपके लिए एक बहुत ही बड़ा वीडियो भी आपको लेकर के आएंगे करीब डेढ़ सौ प्रश्नों का। वीडियो अच्छी लगी हो या हमारे प्रयास अच्छे लग रहे हों, ये पूर्व परीक्षाओं में आए हुए प्रश्न हैं, तो आप इस वीडियो को शेयर कर दें सभी के पास। मोटिवेशन के लिए कमेंट करते रहें, लाइक करते रहें, ताकि हम आपके लिए और भी इम्पोर्टेंट टॉपिकों पर वीडियो लेकर के आते रहें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।